Investment के point of view से 2023 काफ़ी शानदार रहा। हम में से ज़्यादातर लोग इसे market को fresh peaks achieve करने के लिए याद रखेंगे। लेकिन इतना ही नहीं है, 2023 में कई दूसरी चीज़ें भी हुई और आज के इस video में हम जानेंगे कि उनसे हमने क्या सीखा, ऑफ कोर्स इन्वेस्टमेंट्स के perspective से ही। लेकिन पास्ट के बारे में हम चिंता क्यों करें? Shouldn't we be looking ahead? वो कहते हैं ना, the seeds of the future are often sown in the past. इसलिए फ्यूचर में क्या हो सकता है इसका अंदाज़ा लगाने के लिए पीछे मुड़कर तो देखना ही पड़ेगा। और इसीलिए हमने इस video में अपने सभी लेसन्स को कंपाइल किया है। Hello and welcome to ET Money Hindi. लेकिन शुरू करने से पहले एक quick update. Tax saving season चल रहा है। आपको ET Money app पर सभी टैक्स सेविंग ऑप्शंस मिल सकते हैं, जैसे E L S S funds, N P S, life insurance, health insurance. इतना ही नहीं, आप बिना किसी पेपर वर्क के उनमें इन्वेस्ट भी कर सकते हैं। इसके साथ ही आपको इंस्टेंट टैक्स प्रूफ्स भी मिल जाते हैं। मैंने डिस्क्रिप्शन में फाइनेंशियल ईयर 24 में टैक्स सेविंग पर हमारे video के लिंक को भी मेंशन किया है। ये video ना सिर्फ टैक्स बचाने में बल्कि सही टैक्स सेविंग प्रोडक्ट्स चुनने में भी मदद करेगा। राइट, तो चलिए अब 2023 का पहला लेसन देखें। इस साल के दौरान निफ्टी 50 ने जहां 21,000 का हाई बनाया, वहीं इसने 17,000 से कम का लोअर लेवल भी टच किया। इस साल के दौरान तीन मेजर करेक्शंस हुए। पहला फर्स्ट जनवरी से 28 मार्च के बीच, दूसरा 20 जुलाई से 21 अगस्त के बीच और तीसरा 15 सितंबर से 26 अक्टूबर के बीच। लेकिन निफ्टी 50 ने ना सिर्फ इन्हें ओवरकम किया बल्कि न्यू हाइज टच करता रहा। हर करेक्शन पर ऐसा लग रहा था जैसे कि मार्केट क्रैश हो सकता है, लेकिन लगना ऑब्वियस भी है। आखिरकार मार्केट रशिया यूक्रेन में चल रहे war, Israel Hamas war, US market में राइजिंग यील्ड्स जैसे क्राइसिस से गुजर रहा था। लेकिन निफ्टी 50 ने उन सभी क्राइसिस को फेस किया और न्यू हाइज बनाता रहा। 2023 में निफ्टी 50 में इन्वेस्टेड एक मंथली एसआईपी ने 8 दिसंबर 2023 तक 29% के शानदार रिटर्न्स दिए, जबकि दूसरी तरफ पिछले एक साल का रिटर्न 17% है। इसलिए तीन इंटरिम करेक्शंस की वजह से एसआईपी ने लमसम्स के कंपैरिजन में कहीं ज़्यादा बेटर परफॉर्म किया, क्योंकि करेक्शन से इन्वेस्टमेंट कॉस्ट कम करने में मदद मिली। तो आज का पहला लेसन भी क्लासिक इन्वेस्टमेंट लेसन है। शॉर्ट टर्म करेक्शन से डरने की ज़रूरत नहीं है। एसआईपीज के जरिए इन्वेस्टमेंट लगातार जारी रखें। मार्केट में आए गए करेक्शंस को इन्वेस्टमेंट कॉस्ट कम करने की अपॉर्चुनिटी की तरह देखें, ना कि खतरे की तरह। अगर आप लॉन्ग रन में इंडिया की इकोनॉमी को लेकर कॉन्फिडेंट हैं तो फिर ऐसी कोई वजह नहीं है कि आपको एसआईपी क्विट करने के बारे में सोचना पड़े। ओके, तो ये हमारा फर्स्ट लेसन था। अब जब हमने मार्केट रैली के बारे में बात शुरू कर ही दी है तो जाहिर है कि अगली बात मिड और स्मॉल कैप्स के बारे में ही होगी।
2023 में Mid cap और small cap ने ज़बरदस्त रिटर्न्स दिए। जहां निफ्टी Mid cap 250 index ने 39% के रिटर्न्स दिए, वहीं निफ्टी small cap 250 ने निफ्टी 50 के 17% के कंपैरिजन में 43% के रिटर्न्स दिए। ऐसे में जाहिर है कि कई investors Mid cap और small cap में अपना एलोकेशन बढ़ाना चाहेंगे, लेकिन जैसा कि आपको लग रहा है ये इतना भी अच्छा आइडिया नहीं है। Here's why. आप अपनी स्क्रीन पर लार्ज कैप, Mid cap और small cap indices के सबसे खराब वन डे, वन वीक और वन मंथ रिटर्न्स को देख सकते हैं। इसलिए अगर market में अचानक गिरावट आती है तो Mid cap और small cap में हाई एलोकेशन होना आपको भारी पड़ सकता है, क्योंकि Mid cap और small cap में एक्यूमुलेटेड गेन यानी उस पर अब तक जो आपको प्रॉफिट हुआ है वो भी अचानक आई गिरावट की वजह से एक झटके में गायब हो सकता है। इसलिए इस तरह के पीरियड्स में सही तरीका ये है कि आप अपने मार्केट कैप एलोकेशन को उसी रेशो में रखें जैसा आप शुरुआत में चाहते थे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपके पोर्टफोलियो में लार्ज कैप, Mid cap और small cap में 50:35:15 का रेशो था, तो पोस्ट रैली इस रेशो को रिटेन करने के लिए आपको Mid cap और small cap का कुछ पार्ट सेल करके लार्ज कैप्स बाय करने चाहिए थे। तो चलिए अब अगले लेसन पर चलते हैं। 2023 को पीएसयू का साल कहा जा सकता है, क्योंकि इस साल निफ्टी 50 के 18% रिटर्न्स के मुकाबले निफ्टी पीएसयू बैंक ने करीब 30% के रिटर्न्स दिए और 76% राइज रजिस्टर की है। लेकिन अगर हम कुछ साल पीछे जाकर देखें तो पीएसयू परफॉर्म्स नहीं कर रहे थे, वो सिवियरली अंडर परफॉर्म कर रहे थे and investors had virtually written them off. लेकिन जैसा कि हम बॉलीवुड मूवीज में देखते हैं, अचानक सब बदल जाता है, ठीक उसी तरह पीएसयूज के साथ देखने को मिला। तो इससे हमने क्या सीखा? सबसे पहले कि किसी भी सेक्टर या थीम को पूरी तरह से राइट ऑफ नहीं करना चाहिए। सभी सेक्टर्स में उतार चढ़ाव आते रहते हैं। डाउन फेज के दौरान अक्सर वो सेक्टर वैल्यू का स्टोर हाउस बन जाता है। ये वैल्यू फिर अप फेज के दौरान अनलॉक हो जाती है, जैसा कि हम पीएसयू के मामले में देख ही रहे हैं। आप अपनी स्क्रीन पर पिछले पाँच सालों में वेरियस सेक्टोरल इंडाइसेस और निफ्टी 50 के कंपैरिजन में उनका परफॉर्मेंस देख सकते हैं। स्क्रीन पर दिए गए टेबल में हाईलाइट किए गए सेल्स किसी पर्टिकुलर ईयर में निफ्टी 50 के कंपैरिजन में कम रिटर्न्स दिखा रहे हैं। सर्विसेज सेक्टर ने लगातार चार सालों तक निफ्टी 50 से वीक परफॉर्म किया है, तो ऐसे में क्या ये अगला ब्लॉकबस्टर हो सकता है? वेल, इसके बारे में कुछ भी यकीन से नहीं कहा जा सकता, लेकिन श्योरली कुछ ऐसे फंड्स हैं जो वैल्यू या कॉन्ट्रा थीम में इन्वेस्ट करते हैं। अगर आप भी वैल्यू इन्वेस्टिंग में इंटरेस्ट रखते हैं तो आप उनमें इन्वेस्ट करने के बारे में सोच सकते हैं। वैल्यू स्टॉक्स में एक्सपोजर लेने का दूसरा तरीका निफ्टी 50 वैल्यू 20 इंडेक्स के जरिए मिलता है। हमने अपने पिछले video में इस इंडेक्स के परफॉर्मेंस के बारे में बताया है, इसलिए इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, आप उसे चेक कर सकते हैं।
जब मार्केट ऊपर जाता है तो अपने asset allocation को भूलकर इक्विटी और ज़्यादा इन्वेस्ट करना आपको सही डिसीजन लग सकता है। सही भी है, कौन इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा उठाना नहीं चाहेगा। Make hay while the sun shines, right? लेकिन ये स्टेप सही नहीं है। asset allocation ही आपका गाइडिंग स्टार है जिसे ओवरलुक नहीं किया जाना चाहिए। किसी भी पोर्टफोलियो में asset allocation और रीबैलेंसिंग का इंपॉर्टेंट रोल होता है, क्योंकि वो आपके पोर्टफोलियो में रिस्क को कंट्रोल करने में मदद करते हैं। जब आप अपने पोर्टफोलियो का asset allocation कर लेते हैं तो आप उस एसेट क्लास को खरीदते हैं जिसने अंडर परफॉर्म किया है और उस एसेट क्लास का कुछ हिस्सा बेचते हैं जिसने आउट परफॉर्म यानी शानदार रिटर्न्स दिए हैं। ऐसा करने से आपको उस एसेट क्लास में कैपिटल एलोकेट करने में हेल्प मिलती है जिसके अंडर वैल्यू होने की पॉसिबिलिटी है। दूसरा, asset allocation प्रॉफिट बुकिंग और when to buy and sell जैसे डिलेमा से भी आपको बचाता है। कई investors को ये समझ नहीं आता कि उन्हें इक्विटी में कब प्रॉफिट बुक करना चाहिए। अगर आप asset allocation करने के लिए अपने पोर्टफोलियो को रीबैलेंस करते हैं तो प्रॉफिट बुकिंग ऑटोमेटिकली हो जाती है। आपका asset allocation आपको ये भी बताता है कि आपको इस समय क्या खरीदना और बेचना चाहिए। अगर आपके डिजायर्ड asset allocation में इक्विटी का पोर्शन कम हो गया है तो इक्विटी खरीदें, वरना डेट खरीदें। तीसरा, आपके पोर्टफोलियो में वॉलेटिलिटी को कम करने में मदद कर सकता है। आपके पोर्टफोलियो में ऐसे एसेट क्लास जो फंडामेंटली एक दूसरे से अलग हैं, उनके होने से पोर्टफोलियो की वॉलेटिलिटी को कम करने में मदद मिल सकती है। इक्विटी, डेट और गोल्ड किसी भी लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो के लिए ज़रूरी है। इन तीनों एसेट्स ने पिछले कुछ सालों में डिफरेंट अलग-अलग तरह से परफॉर्म किया है। आप अपनी स्क्रीन पर निफ्टी 50 शॉर्ट ड्यूरेशन फंड्स और निप्पॉन के गोल्ड ईटीएफ का ईयरली परफॉर्मेंस देख सकते हैं। कुछ ऐसे साल थे जब इक्विटी ने अच्छा परफॉर्म किया और कुछ ऐसे साल थे जब गोल्ड ने ज़्यादा बेहतर परफॉर्म किया। जब इक्विटी अच्छा परफॉर्म नहीं करती तो डेट उस गिरावट से आपको संभालने में काम आता है। कुछ investors ये डिसाइड नहीं कर पाते कि उन्हें अपने asset allocation में गोल्ड को इंक्लूड करना चाहिए या नहीं। साल 2023 में जबकि निफ्टी 50 ने 17% के रिटर्न्स दिए, गोल्ड ने भी 11.5% के रिटर्न्स दिए। इस तरह एसेट मिक्स में गोल्ड को जोड़ना एक सही कदम था। 5 ईयर रोलिंग रिटर्न के मामले में गोल्ड का रिटर्न इक्विटी और डेट के बीच में था, यानी इक्विटी से कम और डेट से ज़्यादा। आप देख सकते हैं कि गोल्ड ने 9.29%, वहीं इक्विटी ने 12.19% और डेट ने 7.32% के रिटर्न्स दिए। गोल्ड की परफॉर्मेंस से पता चलता है कि ये asset allocation में एक सही कंटेंडर है और गोल्ड में इन्वेस्ट करने के लिए गोल्ड फंड से लेकर फिजिकल गोल्ड, डिजिटल गोल्ड और गोल्ड बॉन्ड्स तक ऑप्शंस की कोई कमी नहीं है। मैंने गोल्ड में इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस पर हमारे एक वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया है। ये वीडियो ET Money के दूसरे चैनल 5 मिनट फाइनेंस से लिया गया है, जहां हम 5 मिनट से भी कम समय में पर्सनल फाइनेंस के की कॉन्सेप्ट्स को एक्सप्लेन करते हैं। चलिए अब अगले लेसन की ओर बढ़ते हैं।
फाइनेंशियल ईयर 24 के लिए यूनियन बजट में last moment change debt fund investors के लिए एक जोर का झटका था। फाइनेंस मिनिस्टर ने डेट फंड्स को तीन साल से ज़्यादा इन्वेस्ट करने पर मिलने वाले इंडेक्सेशन बेनिफिट को हटा दिया। यानी तीन साल से ज़्यादा समय तक के लिए डेट में इन्वेस्ट रहने पर अब इंडेक्सेशन का फ़ायदा नहीं मिलेगा। इस वजह से आने वाले समय में fixed-income वाले इन्वेस्टमेंट के लिए डेट फंड शायद अब investors की फर्स्ट चॉइस नहीं होंगे। पहले अगर आप तीन साल के बाद अपना डेट फंड बेचते थे तो आपको इंडेक्सेशन का फ़ायदा मिलता था। पोस्ट इंडेक्सेशन गेन्स पर 20% टैक्स लगता था। इंडेक्सेशन आपको इन्फ्लेशन के अकॉर्डिंग अपने गेन्स को एडजस्ट करने का बेनिफिट अलाउ करता है, तो इससे आपका टैक्सेबल गेन कम हो जाता है। अब जब इंडेक्सेशन का बेनिफिट खत्म हो गया है तो आपको इस बारे में ज़्यादा माइंडफुल रहने की ज़रूरत है कि आप अपना शॉर्ट टर्म कॉर्पस कहाँ इन्वेस्ट करें। अपने fixed-income ऑप्शंस आप स्क्रीन पर दिए गए टेबल में देख सकते हैं। चलिए इन्हें एक एक करके देखते हैं। दो साल तक के इन्वेस्टमेंट के लिए आप एफडी या आर्बिट्राज फंड या डेट फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। इस टाइम पीरियड के लिए सूटेबल डेट फंड कैटेगरीज में overnight, liquid, ultra short duration, low duration और मनी मार्केट फंड्स इंक्लूडेड हैं। लेकिन याद रखें कि एफडी और डेट फंड से होने वाले प्रॉफिट को आपकी इनकम में जोड़ा जाएगा और स्लैब रेट के अकॉर्डिंग टैक्स लगाया जाएगा। आर्बिट्राज फंड में इक्विटी जैसा टैक्स ट्रीटमेंट मिलता है। इसका मतलब है कि एक साल के अंदर बुक किए गए गेन्स पर 15% टैक्स लगाया जाता है और एक साल के बाद अगर बुक्ड गेन एक लाख रुपए से ज़्यादा है तो उस पर 10% टैक्स लगाया जाता है। लेकिन इन फंड्स में इक्विटी जैसी वॉलेटिलिटी नहीं होती। ये डेट फंड्स की तरह स्टेडी रिटर्न्स प्रोवाइड करते हैं। इसीलिए उनके टैक्स ट्रीटमेंट को देखते हुए अगर आप दो साल तक इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आर्बिट्राज फंड्स एक अच्छा ऑप्शन है। दो से चार साल तक के लिए आपके पास डेट फंड्स और इक्विटी सेविंग फंड्स हैं। सूटेबल डेट कैटेगरीज में short duration, medium duration, corporate bond, banking and PSU जैसे फंड्स इंक्लूडेड हैं। आपके डेट फंड से होने वाले गेन पर स्लैब रेट के अकॉर्डिंग टैक्स लगाया जाएगा। इक्विटी सेविंग फंड्स में इक्विटी जैसा टैक्स ट्रीटमेंट और हायर रिटर्न प्रोफाइल भी मिलता है। लेकिन ध्यान रखें कि ये फंड इक्विटी में करीब वन थर्ड इन्वेस्ट करते हैं, इसलिए ये वॉलेटाइल हो सकते हैं। इसलिए अगर आप थोड़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी को टॉलरेट कर सकते हैं तो इस टाइम फ्रेम के लिए इक्विटी सेविंग फंड्स एक अच्छा ऑप्शन है। अब चार साल से ज़्यादा टाइम फ्रेम के लिए आपके पास कई ऑप्शंस हैं। The first is of course debt funds. इस टाइम फ्रेम के लिए सूटेबल कैटेगरीज में short duration, medium duration, medium से long duration, long duration corporate bond, banking and PSU, gilt funds included हैं। इन फंड से होने वाले गेन्स को आपकी इनकम में जोड़ा जाएगा और स्लैब के अकॉर्डिंग उस पर टैक्स लगाया जाएगा। फिर इसके बाद इक्विटी सेविंग फंड्स हैं, जिनके बारे में हमने कुछ देर पहले ही बात की थी। इसके बाद ट्रेडिशनल इंश्योरेंस प्लान्स हैं। यहाँ ये ऑप्शन देखकर आप हैरान तो नहीं हो गए ना?
ट्रेडिशनल इंश्योरेंस को एक long term debt instrument consider किया जा सकता है जो टैक्स फ्री रिटर्न्स देता है, लेकिन आपको ये इंश्योर करना होगा कि ऐसे प्लान से रिटर्न 10 ईयर जी सेक यील्ड के आसपास हो। ये प्रेजेंटली करीब 7.3% है। और टैक्स फ्री इनकम के लिए दो कंडीशंस पूरी होनी चाहिए। नंबर वन, एनुअल प्रीमियम 5 लाख रुपए से कम होने चाहिए। अगर एनुअल प्रीमियम 5 लाख रुपए से ज़्यादा है तो मैच्योरिटी पर मिलने वाला अमाउंट टैक्सेबल हो जाएगा। Number two, annual premium sum assured के 10% से कम होना चाहिए। अगर वो सम एश्योर्ड के 10% से ज़्यादा है तो मैच्योरिटी पर मिलने वाले अमाउंट पर टैक्स लगेगा। इस टाइम होराइजन के लिए अगला investment option small saving schemes हैं, जैसे पीपीएफ, सुकन्या समृद्धि योजना, national saving certificate and so on. इन सभी प्रोडक्ट्स में किसी न किसी तरह का लॉक इन होता है और इसीलिए इन्हें लॉन्ग टर्म एफडी माना जा सकता है, लेकिन उनके मैच्योरिटी अमाउंट पर अक्सर टैक्स लगाया जाता है। पीपीएफ और सुकन्या समृद्धि योजना ही इनमें ऐसी योजनाएँ हैं जिनका मैच्योरिटी पर मिलने वाला अमाउंट टैक्स फ्री होता है। अब आप सोच रहे होंगे कि हमने दो साल से ज़्यादा टाइम होराइजन के लिए एफडी को कंसिडर क्यों नहीं किया। ऐसा इसलिए है क्योंकि अगर आप इंटरेस्ट रेट्स कम होने पर एफडी में इन्वेस्ट करते हैं तो आपको एक्सटेंडेड पीरियड के लिए लोअर इंटरेस्ट रेट मिलेगा। भले ही आपने इंटरेस्ट रेट साइकिल हाई होने पर एफडी बनाई हो, लेकिन इस बात की कोई गारंटी नहीं होती कि जब एफडी मैच्योर होगी तो इंटरेस्ट रेट तब भी हाई बने रहेंगे। ऐसे में फिर आपको लोअर इंटरेस्ट रेट पर री इन्वेस्ट करना पड़ सकता है। इसे री इन्वेस्टमेंट रिस्क कहा जाता है। बेशक आप समय से पहले एफडी से बाहर निकल सकते हैं, लेकिन ऐसा करने पर पेनल्टी लगेगी। इसलिए हमारे हिसाब से एफडी केवल दो साल तक के टाइम फ्रेम के लिए ही सही ऑप्शन है। आज के इस video में बस इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको आज के इस video में बताए गए लेसन्स पसंद आए होंगे। video में बताई गई इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। हम जल्द ही एक नए video के साथ वापस आएंगे।
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.